Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Welcome friends, और आप लोग देख रहे हैं technical master msd. तो आज इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा फोर इंटू सिक्स फ़ोटो आप लोग किस तरह से print करेंगे और canon printer के साथ। तो सबसे पहले मैं एक फोर इंटू सिक्स फ़ोटो बनाता हूँ। तो सबसे पहले मेरे पास एक फ़ोटो है और इस फ़ोटो को मैं फ़ोटोशॉप में ले जाता हूँ। तो यहाँ पे फ़ोटोशॉप में इस फ़ोटो को मैं ले लिया हूँ। अभी पहले इस फ़ोटो को क्रॉप करना है और क्रॉप करने के लिए फोर इंटू सिक्स जब आप लोग फ़ोटो print करेंगे तो वहाँ पे हाइट रहेगा three point five, sorry width रहेगा थ्री पॉइंट फाइव और हाइट रहेगा फाइव पॉइंट फाइव, क्योंकि अगर आप लोग फोर इंटू सिक्स यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे पूरा फोर इंटू सिक्स नहीं होगा, यहाँ पे पाँच माइनस करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे इसको क्रॉप करना है। तो आपको बता दिया हूँ विड्थ होगा थ्री पॉइंट फाइव और हाइट होगा फाइव पॉइंट फाइव। ठीक है, अभी इस फ़ोटो यहाँ पे अटैच हो चुका है। अभी इस फ़ोटो को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद एडिट ऑप्शन में जाके स्ट्रोक दे देता हूँ, कोई भी एक बैकग्राउंड कलर दे के यहाँ पे इसका स्ट्रोक चेंज कर लेता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे मैं फिफ्टीन पी एक्स करके इसका स्ट्रोक यहाँ पे लगा दिया हूँ। अभी मैं लेयर ऑप्शन में जाके इसका ब्राइटनेस, इसका कॉन्ट्रास्ट थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ। इसी तरह से आपको पता ही है किस तरह से आपको ब्राइटनेस बढ़ाना है या कमाना है, आपको पता ही है। उसी तरह से आप लोग ब्राइटनेस को बढ़ा कमा कर सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद ब्राइटनेस को पेस्ट करने के लिए कीबोर्ड में आपको प्रेस करना पड़ता है शिफ्ट कंट्रोल प्लस ई। ठीक है, उसके बाद मैं यहाँ पे कलर कॉम्बिनेशन भी यहाँ पे कर लेता हूँ। तो यहाँ पे कलर कॉम्बिनेशन मैंने यहाँ पे कर दिया हूँ। अभी शिफ्ट कंट्रोल ई प्रेस कर दीजिए, यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। अभी कंट्रोल एन दबाना है न्यू पेज के लिए। आप लोग डायरेक्टली इसको दूसरे स्टेप में भी print कर सकते हैं। कंट्रोल पी दबा के और यहाँ पे सेंटर इमेज के यहाँ पे हटा दे के आप एक कॉर्नर में आप लोग इसी तरह से छोटा करके आप लोग print कर सकते हैं। उसके अलावा इसको कैंसिल कर देता हूँ क्योंकि मेरा यहाँ पे फोर इंटू सिक्स ऑलरेडी हो चुका है। तो यहाँ पे न्यू पेज में आ जाके यहाँ पे न्यू फाइल, उसके बाद यहाँ पे मैं इंची में कन्वर्ट कर रहा हूँ तो इंची। उसके बाद इसको ओपन कर लेता हूँ न्यू पेज को। अभी इस फोटो को यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा। तो यहाँ पे फ़ोटो को सिलेक्ट कर लिया हूँ, कंट्रोल सी कर दिया हूँ और यहाँ पे जाके कंट्रोल we कर देता हूँ। तो यहाँ पे पेस्ट हो चुका है। तो इसी तरह से एक ए फोर पेज में आप चार फोर इंटू सिक्स फ़ोटो को यहाँ पे अटैच कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक ही फ़ोटो को मैं चार बार आपके सामने यहाँ पे पेस्ट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख पा रहे हैं का दो हो चुका है, उसके बाद और एक तीन, उसके बाद और एक चार। तो यहाँ पे एक पेपर में, फुल पेपर में आप लोग फोर इंटू सिक्स फ़ोटो चार बना पाएंगे। उसके बाद आप लोग कंट्रोल पी दबा देंगे, स्केल टू फिट मीडिया कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका जो कैनन का प्रिंटर है इसको सिलेक्ट करना है। उसके बाद प्रॉपर्टीज ऑप्शन में आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे प्लेन पेपर पे जगह में यहाँ पे ग्लोसी पेपर सेलेक्ट करना है और बेस्ट एंड कलर देके इस फोटो को print करना है, ठीक है। तो इसी तरह से आप लोग कोई भी फोटो को फोर इंटू सिक्स पेपर में print करेंगे। तो I hope आपको वीडियो को पसंद आए, और वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए।